अगर सीजन एकसेंड नहीं हुआ होता तो कल जो है फिनाले होता परसो बारा तारिक को ऐसे में इन सभी के कॉंटिबुशन की बात की जाए तो क्या वाकि में कुछ चैसे contestant है जो अभी तक शो में contribute नहीं कर रहे। उस तरह को उनका contribution ही नहीं जो उनसे expect किया गया था। तो घर के अंदर एक टास्क हुआ है जीरो टास्क और इस टास्क में सभी को बताना था कि घर का ऐसा कौन सा सदस्य है जो अभी तक जीरो है अगर उसे इस पर्टिकुलर अगर कहा जाए कंटेस्टेन का सहरा नहीं मिला होता तो बहुत सभी को एक एकर के बारी मिली लेकिन जो ख़बर आ रही है इस जीरो टास्क में सभी ने ज्यादा तर निशाना किस कंटेस्टेन को बनाया है कौन है वो कंटेस्टेन मैं हीना कुमावत टीवी विंटर पर बताऊंगी तो न्यूज एंकर दिवांग और प्रोड्यूसर संदीप सिकन जो है उन्होंने सभी के साथ मिलकर एक जीरो टास्क खेला है तो अब ये बात जो है पोली गई है और पूछी गई है तो इस तरह का एक टास्क घर में खेला गया जिसमें खबर आ रही है कि सौंदर्या और सुंबुल निशाना सबसे जादा बने सौंदर्या को कहा गया कि वो बिना अर्चना के जीरो है तो इस तरीके से एक ये टास्क हुआ है जो हमें आज रात को दिखाया जाएगा तो एक बाद फिर सुंबुल और सौंदर्या जो है निशाना बने हैं मैं आपको बता दूं कि दिबांग और संदीब ने टीना चालीन के रष्टे की जो फेक जो ये लोग कर रहे थे उसकी तो धजिया उड़ा गर रदी जिस तरीके से कहा कि प्लास्टिक के फूल जो आप दिबांग और संदीब जो है बोलते में नजर आए हैं तो आपको क्या लगता है कि वाकई में ये शालीन और देखे संदीब सिकंद इंडस्ट्री की प्रडियूसर है ये तो इन लोगों को कब से जानते हैं इनके साथ काम भी किया है और ऐसे में इंडस्ट्री के लोग भी अगर आपको फेक कह रहे हैं और ये तो ठीक है जिस इंडस्ट्री में आपको काम करना है वो भी आप पर फेक कर ठपा लगा रहे हैं तो आप सोचिए कि इस शो में आप क्या पाने आये थी और आपने क्या पाया है तो अपने आपने उन लोगों के लिए ये सोचने वाली बात है कि वो करने के आए हैं खैर में बात कर रही थी जीरो टास्क की तो जीरो टास्क में सभी से पूछा गया और खबर या रही है कि सबसे जादा लोगों ने सुंबुल और सौंधर्या को निशाना बनाया है